नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel government job preparation पर। दोस्तों आज है 10 दिसंबर और आज हम डिस्कस करेंगे 10 दिसंबर 2020 के कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs points के बारे में। दोस्तों ये हमारा वीडियो Daily Current Affairs का डेली प्रोवाइड किया जाता है, आप लोग इसको जरूर देखें, आपको इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस आपको अपने एग्जाम में मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो सेशन। सो दोस्तों यहाँ पर जो हमारा पहला क्वेश्चन निकल कर आ रहा है वह है, हाल ही में यूनेस्को की विश्व विरासत शहरों की सूची में ग्वालियर और ओरछा शहरों को शामिल किया गया है, यह शहर किस राज्य से संबंधित है? तो दोस्तों अभी हाल ही में यूनेस्को की जो विश्व विरासत शहरों की सूची है इसमें ग्वालियर और ओरछा इन दो शहरों को शामिल कर लिया गया है। और ये जो शहर हैं ये आपके मध्य प्रदेश के शहर हैं, यानी कि आप लोगों को पता होना चाहिए, यानी ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। यूनेस्को द्वारा मध्य प्रदेश के ऐतिहासिक किले शहरों ग्वालियर और ओरछा को अपने विश्व धरोहर शहर कार्यक्रम के अंतर्गत यूनेस्को विश्व विरासत शहरों की सूची में शामिल किया गया है। इस योजना के तहत यूनेस्को ऐतिहासिक विकास लैंडस्केप सिफारिशों के आधार पर इन स्थानों के विकास और सौंदर्यीकरण के लिए सर्वोत्तम प्रयास और संसाधन जुटाएगा। इसे शामिल करने के बाद भारत में यूनेस्को विश्व विरासत शहरों की कुल संख्या बढ़कर 40 हो जाएगी। तो दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, आप लोग इसको जरूर ध्यान रखें। तो यहाँ पर दो शहरों को शामिल किया गया है, पहला शहर आपका ग्वालियर है और दूसरा शहर ओरछा है। और इस तरह से यूनेस्को की जो विश्व विरासत शहरों की सूची है उसमें कुल जो शहर हैं उनकी संख्या 40 हो जाएगी अगर इन दोनों को यहाँ पर शामिल कर लिया जाता है इसके बाद। ठीक है, तो ये दोस्तों यहाँ पर था। नेक्स्ट देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में पार्थिव पटेल ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट में संन्यास का ऐलान किया है, इन्होंने कितने एक दिवसीय क्रिकेट मैच खेले हैं? तो दोस्तों ये भी अच्छा अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी हाल ही में जैसे पार्थिव पटेल के बारे में सभी लोग परिचित होंगे। पार्थिव पटेल जो कि आपके विकेट कीपर बल्लेबाज थे, इन्होंने क्रिकेट के सभी रूपों से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। और 35 वर्षीय बाएँ हाथ के बल्लेबाज ने वर्ष 2002 में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में डेब्यू किया था। इन्होंने भारत के लिए 25 टेस्ट मैच खेले हैं, 38 एक दिवसीय खेले हैं। तो आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा 38 एक दिवसीय और दो टी ट्वेंटी मुकाबले यहाँ पर खेले हुए हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आरबीआई ने कराड़ सहकारी बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है, यह किस राज्य से संबंधित है? तो दोस्तों कराड़ जनता सहकारी बैंक लिमिटेड, इसका लाइसेंस अभी हाल ही में आरबीआई ने रद्द कर दिया है। और ये जो बैंक है ये महाराष्ट्र की एक ग्रामीण बैंक है, सहकारी बैंक है, महाराष्ट्र की ग्रामीण सरकारी सहकारी बैंक है। तो इसका भी लाइसेंस यहाँ पर आरबीआई ने रद्द कर दिया है। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने महाराष्ट्र के कराड़ जनता सहकारी बैंक लिमिटेड का जो लाइसेंस है ये पर्याप्त पूंजी और कमाई की संभावना नहीं दिखने के कारण रद्द कर दिया है। बैंक, बैंकिंग विनिमय अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के प्रावधानों का पालन नहीं कर पा रहा था। बैंक के जमाकर्ताओं के 99% से अधिक जमाकर्ताओं को deposit insurance and credit guarantee corporation के जरिए उनके जमा का पूरा भुगतान किया जाएगा। दोस्तों ये जो होता है, अगर बैंक कोई रद्द कर दिया जाता है या बैंक बंद हो जाता है तो उस, उस समय जो आपका deposit insurance and credit guarantee corporation है यानी कि DICGC इसके द्वारा आपको पूंजी का भुगतान किया जाता है, ये गारंटी रहती है बैंक की, ठीक है। तो लाइसेंस रद्द करने और परिसमापन कार्यवाही की शुरुआत करने के साथ ही करार जनता सहकारी बैंक के जमाकर्ताओं को भुगतान करने की प्रक्रिया को शुरू किया जाएगा। परिसमापन पर प्रत्येक जमाकर्ता केवल DICGC से 5 लाख तक की अपनी जमा राशि के पुनर्भुगतान का हकदार होगा। तो दोस्तों इसमें जो आपका, अ, लाइसेंस बीमा रहता है और उसमें आपको सिर्फ 5 लाख रुपए तक की राशि आपको मिल सकती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2020 के वर्चुअल संस्करण का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो दोस्तों इंडिया मोबाइल कांग्रेस के 2020 के जो वर्चुअल संस्करण का उद्घाटन है ये भी हाल ही में नरेंद्र मोदी, जो कि हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं, श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया। यानी कि ऑप्शन नंबर आपका एक यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। प्रधानमंत्री मोदी जी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से 8 दिसंबर 2020 को इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2020 के वर्चुअल संस्करण का उद्घाटन और संबोधन किया। आईएमसी यानी कि इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2020 का जो उद्देश्य है, प्रधानमंत्री के आत्मनिर्भर भारत, डिजिटल समावेशिता एवं सतत विकास, उद्यमिता और नवाचार के विजन को बढ़ावा देने में मदद करना और विदेशी और स्थानीय निवेश संचालित करना, दूरसंचार और उभरते हुए प्रौद्योगिकी क्षेत्रों में अनुसंधान तथा विकास को प्रोत्साहित करना है। दोस्तों आईएमसी यानी कि इंडिया, जो हमने भी बताया, मोबाइल कांग्रेस 2020 का जो विषय है वह है इंक्लूसिव, इनोवेटिव, स्मार्ट, सिक्योर और सस्टेनेबल, यानी कि समावेशी, नवाचार, स्मार्ट, सुरक्षित, स्थायी है। तीन दिनों तक ये जो है चलने वाला है। 8 से लेकर 10 दिसंबर 2020 तक ये आयोजित किया जाएगा। और आईएमसी 2020 का जो आयोजन है ये भारत सरकार के दूरसंचार विभाग और cellular operators association of India के द्वारा किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, हाल ही में नेपाल और चीन ने माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी सेंटीमीटर ज़्यादा होने का दावा किया है? तो दोस्तों अभी हाल ही में नेपाल और चीन ने माउंट एवरेस्ट की जो ऊंचाई है छियासी सेंटीमीटर बढ़ने का यहाँ पर दावा किया है, यानी 86 सेंटीमीटर इंक्रीज करने का यहाँ पर दावा किया है, यानी कि ऑप्शन नंबर दो आपका सही आंसर हो जाता है। नेपाल और चीन द्वारा संयुक्त रूप से किए गए सर्वेक्षण में दुनिया की सबसे ऊंची पर्वत चोटी जो कि माउंट एवरेस्ट है, इसकी ऊंचाई छियासी सेंटीमीटर अधिक होने का दावा किया गया है। नेपाल और चीन की सरकार ने संयुक्त रूप से दुनिया की सबसे ऊंची चोटी को मापने के लिए एक प्रयास किया था। माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई की गणना 8,848.86 मीटर की गई है। तो ध्यान रखिएगा, अब इसकी गणना कितनी की गई है, 8,848.86 मीटर। ये आपकी गणना यहाँ पर माउंट एवरेस्ट की की गई है, जो कि उन्नीस सौ चौवन में भारत द्वारा किए गए पिछले माप से 0.86 मीटर अधिक है। यह नई ऊंचाई उनतीस हज़ार इकतीस फीट अथवा नेपाल के पिछले दावे से लगभग तीन फीट अधिक है। दोस्तों नेपाल में माउंट एवरेस्ट को सागर माथा के नाम से भी जाना जाता है, तो ध्यान रखिएगा।
दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करते हैं, ये तीसरा अनुमान है, इसमें भी अधिक, इससे भी अधिक 1999 में एक अमेरिकी टीम ने इसकी ऊंचाई उनतीस हज़ार पैंतीस फीट लगभग आठ अट्ठासी सौ पचास मीटर मापी थी। यह सर्वेक्षण नेशनल जियोग्राफिक सोसाइटी यूएस द्वारा प्रायोजित किया गया था। यह सोसाइटी इस माप को सटीक मानती है, जबकि चीन को छोड़कर, जबकि जो चीन है उसको छोड़कर शेष विश्व अब तक माउंट एवरेस्ट की जो सटीक ऊंचाई है वो 8,848 मीटर ही मानता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में इन्वेस्ट इंडिया ने संयुक्त राष्ट्र व्यापार और विकास सम्मेलन का इन्वेस्टमेंट प्रमोशन अवार्ड 2020 जीता है। इन्वेस्ट इंडिया की स्थापना कब की गई थी? तो दोस्तों जो इन्वेस्ट इंडिया है इसकी जो स्थापना है ये 2009 में की गई थी, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर दो सही आंसर हो जाता है। थोड़ा सा इस न्यूज़ के बारे में जान लेते हैं। जिनेवा स्थित संयुक्त राष्ट्र व्यापार और विकास सम्मेलन यानी कि United Nation Congress sorry Conference on Trade and Development ने भारतीय राष्ट्रीय निवेश संवर्धन एजेंसी इन्वेस्ट इंडिया को वर्ष 2020 के संयुक्त राष्ट्र निवेश प्रोत्साहन पुरस्कार से सम्मानित किया है। इन्वेस्ट इंडिया को 180 वैश्विक निवेश संवर्धन एजेंसियों में से विजेता चुना गया है। वर्ष 2020 वर्ष के 2020 संयुक्त राष्ट्र निवेश संवर्धन पुरस्कार के मूल्यांकन का आधार जो था यह था कोविड 19 महामारी के लिए आईपीएस की प्रक्रिया, प्रतिक्रिया थी। वार्षिक पुरस्कार दुनिया भर में निवेशक संवर्धन एजेंसी की उत्कृष्ट उपलब्धियों और सर्वोत्तम प्रयासों को पहचान और उन्हें सम्मानित करता है। दोस्तों इन्वेस्ट इंडिया की जो स्थापना है ये उन्नीस दो हज़ार नौ में की गई थी और इन्वेस्ट इंडिया का जो हेडक्वार्टर है ये नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, नेक्स्ट दोस्तों हमारा जो क्वेश्चन है वह है, हाल ही में, हाल ही में पीडब्ल्यूसी इंडिया ने युवाओं को आगे बढ़ाने के लिए युवा और किसके साथ साझेदारी की है? तो अभी पीडब्ल्यूसी ने युवा और यूनिसेफ के साथ साझेदारी की है, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। परामर्शदाता फर्म जो पीडब्ल्यूसी इंडिया है, इसने अगले 10 वर्षों में 300 मिलियन भारतीय युवाओं के उत्थान के लिए संयुक्त राष्ट्र बाल कोष, संयुक्त राष्ट्र बाल कोष यानी कि यूनिसेफ और युवा भारत में जनरेशन अनलिमिटेड के साथ साझेदारी की है। ये जो साझेदारी है ये यूनिसेफ के साथ जनरेशन अनलिमिटेड के समर्थन में पीडब्ल्यूसी फंड के वैश्विक सहयोग का हिस्सा है, जिसका उद्देश्य एक बहुसेक्टर साझेदारी है, जिसमें 2030 तक सामाजिक आर्थिक में काम करने के लिए स्कूल से 1.8 बिलियन युवा लोगों की मदद की जाएगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, एडीबी ने भारत में जैव ईंधन विकास के लिए हाल ही में कितने मिलियन डॉलर की तकनीकी सहायता को मंजूरी दी है? तो दोस्तों यहाँ पर एडीबी ने भारत में जैव ईंधन के विकास के लिए हाल ही में 2.5 मिलियन डॉलर की तकनीकी सहायता को मंजूरी दी है। दोस्तों जो एडीबी है जो कि मनीला में है, इसने जो है भारत में अत्याधुनिक जैव ईंधन विकास में सहायता करने के लिए तकनीकी सहायता के रूप में 2.5 मिलियन अमेरिकी डॉलर की राशि को मंजूरी दी है। ये जो अनुदान है ये एशिया क्लीन एनर्जी फंड के जरिए वित्त पोषित किया जाएगा, जिसे जापान सरकार द्वारा clean energy financing partnership facility और कोरिया गणराज्य के ई एशिया और नॉलेज पार्टनरशिप फंड के तहत वित्त पोषित किया जाएगा। दोस्तों जो एडीबी है इसके जो अध्यक्ष हैं वो है मा मासुकु अस्कावा और दोस्तों इसका जो मुख्यालय है वो है मनीला, फिलीपींस में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रकाशित क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2021 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो दोस्तों अभी हाल ही में प्रकाशित क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2021 में भारत को दसवां स्थान प्राप्त हुआ है। दोस्तों इसके पहले यानी कि पिछली रिपोर्ट में इसमें भारत को नौवां स्थान प्राप्त हुआ था। विद्युत एक मिनट यहाँ पर देख लेते हैं। हाँ, तो इसमें जो है दोस्तों क्या है, विद्युत मंत्रालय सॉरी इसमें जो है भारत को 7 दिसंबर 2020 को जारी किए गए जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक यानी कि क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2021 में दसवें स्थान पर रखा गया है। इसमें भारत का कुल स्कोर 63.98 रहा। यह लगातार दूसरा मौका है जब भारत अट्ठावन अर्थव्यवस्थाओं में बेहतर जलवायु प्रदर्शन करने वाले शीर्ष 10 देशों के रूप में उभरा है। इस सूचकांक में अगर बात करते हैं पिछले साल की, तो पिछले साल जो है भारत का इसमें नौवां स्थान था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला हमारा दोस्तों क्वेश्चन है, हाल ही में प्रकाशित क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स किस में भारत को कौन सा स्थान मिला? दोस्तों ये फिर से रिपीट हो गया है क्वेश्चन, यहाँ पर अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में किसे डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन का पहला सी ई ओ नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों अभी हाल ही में डब्ल्यू एच ओ का जो दोस्तों यहाँ पर आपका ऑप्शन नहीं है, वो लिख लीजिए अनिल सोनी। अनिल सोनी, तो अनिल सोनी जो हैं इनको अभी हाल ही में डब्ल्यू एच ओ का, इसमें ऑप्शन ही ऑप्शन ही देना भूल गए तो इसके लिए माफ़ी चाहते हैं। हाल ही में किसे डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन का पहला सी ई ओ नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों जो डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन का पहला सी ई ओ नियुक्त किया गया है वो नियुक्त किया गया है अनिल सोनी को। ठीक है, ध्यान रखिएगा यहाँ पर अनिल सोनी आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, तो भारतीय मूल अमेरिकी स्वास्थ्य विशेषज्ञ अनिल सोनी को the World Health Organization foundation का पहला मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर नियुक्त किया गया है। इससे पहले वह अमेरिका में global health care company Viatris में कार्यरत थे, जहां उन्होंने head of global infectious disease के रूप में काम किया। वह 1 जनवरी 2021 से सीईओ के रूप में पदभार ग्रहण करेंगे। दोस्तों जो डब्ल्यू एच ओ की बात की है इसमें, तो डब्ल्यू एच ओ का जो मुख्यालय है वो है जिनेवा स्विट्जरलैंड में, और डब्ल्यू एच ओ के जो महानिदेशक है वो है टेड्रोस एडहानॉम। ठीक है, टेड्रोस एडहानॉम।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, हाल ही में किसके द्वारा फिट इंडिया साइक्लोफॉर्म के दूसरे संस्करण का शुभारंभ किया गया है? तो दोस्तों फिट इंडिया साइक्लोथॉन है, यहाँ पर कर लीजिएगा साइक्लोथॉन, ठीक है। तो हाल ही में किसके द्वारा फिट इंडिया साइक्लोथॉन के दूसरे संस्करण का शुभारंभ किया गया? तो दोस्तों इसका जो शुभारंभ है ये खेल मंत्री किरण रिजिजू के द्वारा किया गया, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। खेल मंत्री किरण रिजिजू ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से फिट इंडिया साइक्लोथॉन के दूसरे संस्करण का शुभारंभ किया, जब मेगा साइकिलिंग इवेंट 25 दिनों तक चलेगा, जो 7 दिसंबर से शुरू होकर 31 दिसंबर 2020 तक चलेगा। इसका आयोजन देश भर के प्रत्येक जिले में आयोजित किया जाएगा। नागरिक फिट इंडिया की वेबसाइट पर पंजीकरण करके इसमें भाग ले सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों जो अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस है ये आपका 9 दिसंबर को मनाया जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर दो सही आंसर हो जाता है। भारत भ्रष्टाचार के विरोध में जन जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 9 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह दिन 31 अक्टूबर 2003 को संयुक्त राष्ट्र कन्वेंशन अगेंस्ट करप्शन के पारित होने के बाद से प्रतिवर्ष मनाया जाता है। दोस्तों जो अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस 2020 का विषय है वो है recover with integrity. Recover with integrity ये आपका यहाँ पर विषय है इसका, अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस 2020 का। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला जो क्वेश्चन है और अंतिम क्वेश्चन है आज के इस वीडियो सेशन का, वह है नरसंहार की शिकार और इसके पीड़ित की इसके पीड़ितों की गरिमा और इस अपराध की रोकथाम का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो ये भी आपका 9 दिसंबर को मनाया जाता है। हर साल 9 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, यानी नरसंहार के शिकार और इसके पीड़ितों की गरिमा को चिन्हित करने और इस अपराध की रोकथाम के अंतर के अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 9 दिसंबर दो हज़ार उन्नीस सौ अड़तालीस को नरसंहार अपराध की रोकथाम और सजा के प्रस्ताव पर प्रत्येक वर्ष नरसंहार सम्मेलन आयोजित करने की शुरुआत की थी। इस वर्ष सम्मेलन की जो इकहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई जा रही है। इस दिन को मनाए जाने का जो उद्देश्य है वह है नरसंहार कन्वेंशन के बारे में जागरूकता बढ़ाना और नरसंहार अपराध से निपटने और रोकने में इसकी भूमिका को चिन्हित करना और इसके पीड़ितों को याद करना और उन्हें सम्मानित करना है। तो ये थे दोस्तों आज के यहाँ पर करंट अफेयर पॉइंट्स। इसी तरह के करंट अफेयर पॉइंट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।